हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका अपने SP education point channel में। फ्रेंड्स, आज हम जो है 24 मई से लेकर के 29 मई तक के जो weekly current affairs है उसका रिवीजन करेंगे। हमने जितना इस हफ्ते में पूरा पढ़ा है वो हमको कितना याद है, क्योंकि लास्ट में हमको जितना याद रहेगा वही एग्जाम्स में काम आएगा, इसलिए रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी को ध्यान में रखते हुए मेरे द्वारा जो है weekly current affairs शुरू किया गया है। तो इस सेशन को स्टार्ट करें इससे पहले आपके लिए मोटिवेशनल कोड की मोटिवेशनल कोड है कि मंजिल इंसान के हौसले आजमाती है, सपनों के पर्दे आँखों से हटाती है, किसी भी बात से हिम्मत ना हारना, ठोकर ही इंसान को चलना सिखाती है, ठोकर ही इंसान को चलना सिखाती है। तो फिर फ्रेंड्स, इसी मोटिवेशनल कोड के साथ अपने सेशन की शुरुआत करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक करें। तो सेशन स्टार्ट करते हैं। इसमें फ्रेंड्स जो है सत्तर से अस्सी क्वेश्चन जो पूरे weekly current affairs है ये लिए गए हैं। सेशन की स्टार्ट करते हैं। पहला ही क्वेश्चन और इम्पॉर्टेंट है कि केरल के मुख्यमंत्री के पद की शपथ लगातार दूसरी बार किसने ली है? तो वह कौन थे? पिन पिनराई विजयन। किसने ली है? पिनराई विजयन। आप ये कमेंट बॉक्स में बताएं कि इनको शपथ किसने दिलाई है, किसने दिलाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आतंकवाद विरोधी दिवस यानी एंटी टेररिज्म डे निम्न में से किस दिन दिवस मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 21 मई को आतंकवादी विरोधी दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? इस दिन जो है राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी, उसी के पुण्यतिथि के अवसर पर मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने निम्न में से किसे इलाहाबाद हाई कोर्ट, ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स क्योंकि जजों की नियुक्ति से लेकर क्वेश्चन जरूर आते हैं, किसे इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त करने की सिफारिश की है? तो वह कौन है? जस्टिस संजय यादव। जस्टिस संजय यादव को इलाहाबाद हाई कोर्ट में न्यायाधीश नियुक्त करने के लिए सिफारिश की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गूगल ने किस देश में तीस राष्ट्रीय और क्षेत्रीय मीडिया संगठनों के साझेदारी करते हुए न्यूज शोकेस को लॉन्च किया है? तो वह भारत में लॉन्च किया है। किसमें? भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के चक्रवात ताउते से प्रभावित इलाकों में राहत और पुनर्वास के लिए कितने करोड़ रुपए वित्तीय सहायता का ऐलान किया है? तो फ्रेंड्स एक हज़ार करोड़ रुपए। कितने? एक हज़ार करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत भारतीय नौसेना का पहला विध्वंसक किस पोत को 21 मई 2021 को सेवा मुक्त कर दिया गया? तो वह कौन सा विध्वंसक पोत है? तो वह I N S Rajput है। कौन सा है? I N S Rajput. Next question है कि भारत की यूनेस्को विश्व धरोहर धरोहर की अस्थायी सूची में कितनी विरासत स्थलों को शामिल किया गया है? तो फिलहाल छः। कितने? छः विरासत स्थलों को अस्थायी सूची में इस वर्ष शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयुष्मान भारत कार्यक्रम के क्रियान्वयन में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? तो पहले स्थान पर कर्नाटक है। कौन सा है? कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्मार्ट सिटी मिशन योजना के क्रियान्वयन में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? तो झारखंड। कौन सा है? झारखंड। जबकि शहरों में कौन सा है? शहरों में है भोपाल। राज्यों में झारखंड जबकि शहरों में भोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो सुरेश मुकुंद। कौन है? सुरेश मुकुंद। ये क्वेश्चन फ्रेंड्स आईएमपी है फ्रेंड्स, इसीलिए इसमें जो डिटेल है नहीं बताई जा रही, केवल क्वेश्चन आंसर फॉर्म में ये पूरा फॉर्मेट आपके लिए तैयार किया गया है। जो डिटेल है वह daily current affairs में होती है, इसलिए आप हम चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जितने भी वीडियो अपलोड होते हैं डेली वो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो सके। और फ्रेंड्स आप जो है telegram ज्वाइन कर ले, इसका पीडीएफ और daily current affairs जितने भी होते हैं उन सभी की पीडीएफ आपको telegram पर ही मिलेगी और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाकर आप ज्वाइन जरूर कर लें। ठीक है, तो वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 किसने जीता है? तो वह सुरेश मुकुंद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिप कोवैन, कौन सी dip Covan Covid nineteen anti detection kit किसने विकसित की है? तो वह डिप कोवैन किसने विकसित की है? भारत की आन बान शान डीआरडीओ। कौन? भारत की आन बान शान डीआरडीओ। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठावन को इसकी स्थापना हुई थी। और इसके वर्तमान सी जो अध्यक्ष हैं वह कौन है? वह जी सतीश रेड्डी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा का निधन हो गया, इनका संबंध किस आंदोलन से है? तो प्रसिद्ध आंदोलन है चिपको आंदोलन, जो उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, तिहत्तर और चौहत्तर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिट कोविड ऐप, कौन सा हिट कोविड ऐप किस राज्य ने लॉन्च किया है? हिट कोविड ऐप बिहार ने। किसने? बिहार ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफआईएच एथलीट समिति के अध्यक्ष सॉरी समिति के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वह है पी आर श्रीजेश। कौन है? पी आर श्रीजेश को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एथलीट में सदस्य के रूप में शामिल किए शामिल किया गया। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 22 मई को, 22 मई को यह मनाया जाता है। फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि इस 2021 की थीम क्या थी, क्या इस बार की थीम क्या थी, ये ज़रूर आप बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इजरायल और हमास के बीच 11 दिनों के बाद हुआ युद्ध विराम, इसमें किस देश ने मध्यस्थता की है? तो वह मिस्र। किसने की है? मिस्र ने इसमें मध्यस्थता की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंटार्कटिका में दुनिया का सबसे बड़ा हिमखंड टूट टूटा है, इसका नाम क्या है? तो इस हिमखंड का नाम है A seventy six, A seventy six यानी ए छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा में रहा कला कलाकैंथ, क्या कलाकैंथ किसकी प्रजाति है? चर्चा में रहा कलाकैंथ किसकी प्रजाति है? तो यह एक मछली की प्रजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर ने आईसीएमआर ने घरों में ही कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए को कोविसेल्फ किट को मंजूरी दे दी है। इसे किसने विकसित किया? कोविसेल्फ किट को किसने विकसित किया है? तो यह माई लैब ने। किसने? माई लैब ने इसको विकसित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चर्चा में रहा वाइट फंगस का वैज्ञानिक नाम क्या है? कौन सा white fungus? Friends white, black और येलो तीनों फंगस आ चुके हैं, तो इसमें से वाइट फंगस का नाम क्या है जो आया है? तो उसका नाम है कैंडिडोसिस। क्या है? कैंडिडोसिस इसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2021 किसने जीत लिया है? तो Monaco grand prix 2021 Max Verstappen ने जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल की खाड़ी में आने वाले चक्रवात यास का नाम किस देश ने रखा है? तो जो यास आया था उसमें नाम ओमान ने रखा है। किसने? ओमान ने। और इससे पहले पहले जो कौन सा आया था, इससे पहले जो आया था ताउते, ठीक है, इससे पहले जो ताउते आया था उसका नाम म्यांमार ने रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष के रूप में नरेंद्र नरेंद्रन बत्रा को, कौन? नरेंद्र बत्रा को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने वात्सल्य योजना की घोषणा की है? तो वह उत्तराखंड। उत्तराखंड सरकार ने ही वात्सल्य योजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोना मरीजों के लिए उमंग के बाद, कौन से उमंग के बाद संजीवनी परियोजना की शुरुआत की है? तो वह है हरियाणा। किसने? हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओपी भारद्वाज का निधन हो गया, इनका संबंध किस खेल से है? ओपी भारद्वाज का संबंध किस खेल से है? तो यह मुक्केबाजी से संबंधित है। नेक्स्ट है फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में होगा? तो फ्रेंड्स यह जो है भारत में होगा। कहाँ? भारत में होगा, इसलिए यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टेम्पल्टन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? I very very I M P question friends, ये जो क्वेश्चन है ये पुरस्कार है कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है कि टेम्पल्टन पुरस्कार 2000 किसको दिया गया? तो यह जेन गुडॉल को। कौन? जेन गुडॉल को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? कौन से जी ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी? तो वह इस बार की जो मेजबानी है वह इटली करेगा। कौन सा देश करेगा? इटली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फोर्ब्स द्वारा जारी 2021 की सबसे अमीर एथलीटों की सूची में इसमें शीर्ष स्थान पर कौन सा कौन है? तो जो फोर्ब्स द्वारा जारी की गई उसमें कोनोर मैकग्रेगर आयरलैंड के हैं, ये इस सूची में सबसे टॉप पर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने प्रति व्यक्ति आय बाईस सौ सत्ताईस डॉलर के साथ भारत को 280 डॉलर से अधिक हो गई है? तो वह है फ्रेंड्स बांग्लादेश। कौन सा है? बांग्लादेश ने प्रति व्यक्ति आय में भारत को पीछे छोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस साल में चंद्रमा पर अपना पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है? तो पहला मोबाइल रोबोट्स कब भेजा जाएगा? यह 2023 में। कब? 2023 में, और इसका नाम है वाइपर। ठीक है, वाइपर नाम का ये भेजा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत और किस देश ने किस देश ने कृषि में सहयोग के लिए तीन वर्ष के कार्यक्रम संबंधित समझौता किए हैं? तो वह कौन है? भारत और इसराइल ने ऐसा समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार ने कोविड महामारी को देखते हुए प्रत्येक ट्रांसजेंडर को व्यक्ति को कितने हज़ार रुपए देने की घोषणा की है? तो वह पंद्रह सौ रुपये। कितने? पंद्रह सौ रुपये देने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 21 मई 2021 को कितने करोड़ रुपए के अधिशेष अतिरिक्त लाभ को केंद्र सरकार को हस्तांतरित करने की घोषणा निर्णय लिया है? तो वह निन्यानवे हज़ार एक सौ बाईस करोड़। कितना? निन्यानवे हज़ार एक सौ बाईस करोड़। नेक्स्ट है कि विश्व कछुआ दिवस यानी कि वर्ल्ड टर्टल डे किस दिन मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष तेईस मई को। प्रत्येक वर्ष तेईस मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस देश ने इथोपिया और इरिट्रिया के अधिकारियों पर वीजा प्रतिबंध लगा दिया है? तो यह कौन है? अमेरिका। कौन है? अमेरिका ने ऐसा कार्य किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जैव विविधता पुरस्कार, भारत जैव विविधता पुरस्कार 2021 I M P question friends, very very I M P की जैव विविधता पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो वह है साजी एन एम। कौन है? साजी एन एम को यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना महाराष्ट्र ने, किसने? महाराष्ट्र ने जो है लॉन्च की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस देश ने वैश्विक महामारी रडार के लिए योजना प्रारंभ की है? तो वह कौन है? यूनाइटेड किंगडम ने ऐसी योजना बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्र केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के नए डायरेक्टर के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स इन्हें अभी हाल ही में सुबोध जायसवाल को नियुक्त किया गया है और यह किसे? ऋषि ऋषि कुमार शुक्ला के स्थान पर सुबोध कुमार जायसवाल को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय बैडमिंटन संघ बीएआई के किस अध्यक्ष को चार साल के लिए बैडमिंटन महासंघ में परिषद में चुना गया है? तो वह कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा। कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के अड्डू शहर में भारत के नए वाणिज्यिक वाणिज्य दूता, दूतावास खोलने की मंजूरी दे दी है? यानी कि भारत ने किस देश के अड्डू शहर में नए वाणिज्यिक दूतावास खोलने की मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड्स ये जो अड्डू शहर है कहाँ का है? यह मालदीव का। कहाँ है? मालदीव में भारत अपना नया वाणिज्यिक दूतावास खोलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व थायराइड दिवस किस दिन मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि विश्व थायराइड दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो यह प्रत्येक वर्ष 25 मई को। कब? 25 मई को विश्व थायराइड दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोहाली अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आप किसी न किसी एग्जाम या हर एग्जाम्स में देखने को आपको मिलेगा। ये very very important five star का क्वेश्चन है कि मोहाली अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम का नाम बदलकर किस नाम पर रखा गया है? तो यह बलवीर सिंह सीनियर। किसके नाम पर? बलवीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिका के ली इवांस का निधन हो गया, इनका संबंध किस किस खेल से है? तो यह एक धावक थे। कौन से धावक यानी रेसलर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिनेवा ओपन टेनिस में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो जिनेवा ओपन टेनिस में पुरुष एकल का खिताब किसने? कैस्पर रूड। कौन है? कैस्पर रूड ने जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छब्बीस मई 2021 को विश्व स्तर पर बेशौक, कौन सा बैसाख दिवस मनाया गया? इस बेशौक, यहाँ पर बेशौक है, बेशौक दिवस का संबंध किससे है? तो वह फ्रेंड्स महात्मा बुद्ध से है। किससे है? महात्मा बुद्ध से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांगो गणराज्य के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स वह कौन है? को कौन बने हैं? कोलिनेट मकोशो। कौन है? कोलिनेट मकोशो जो है नए प्रधानमंत्री के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोसाद, क्या मोसाद किस देश की खुफिया एजेंसी है? फ्रेंड्स ये काफ़ी जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि यह इस समय मोसाद जो है चर्चा में रही थी और यह सबसे खतरनाक एजेंसी बोली जाती है इसराइल की। मोसाद एक खुफिया एजेंसी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल मंत्रालय ने ज़मीनी स्तर पर प्रतिभाओं को निखारने के लिए कितने राज्यों में कुल 143 खेलो इंडिया केंद्र खोलने का फैसला किया है? कितने? 143 खेलो इंडिया केंद्र खोले जाएंगे और कितने राज्यों में? सात राज्यों में खोले जाएंगे। ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य किस राज्य के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने संपत्ति क्षति वसूली विधेयक 2021 को मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड्स ये कौन सा राज्य है? हरियाणा। कौन सा है? हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने निम्न में से किस भारतवंशी को वाणिज्य विभाग में डीजी के तौर पर नियुक्त किया है? तो वह कौन है? अरुण वेंकट रमन। कौन है? अरुण वेंकट रमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अनुसार सरकार कितने देशों में अपने उच्च आयोग या दूतावासों को वन स्टॉप सेंटर खोलेगी? कितने दूतावासों में? तो फ्रेंड्स यह नौ देशों के दूतावासों में वन स्टॉप सेंटर्स खोले जाएंगे। अब वन स्टॉप सेंटर्स क्या होते हैं फ्रेंड्स? हम हिंसा से, किसी भी प्रकार की हिंसा से प्रभावित महिला को सभी प्रकार की सुविधाएं एक ही जगह उपलब्ध करवाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी मंत्रालय, किस मंत्रालय ने हाल ही में प्रदर्शनी और सम्मेलन केंद्रों के लिए बुनियादी ढांचे का दर्जा दे दिया है? तो वह कौन सा मंत्रालय है? वह वित्त मंत्रालय है। वित्त मंत्रालय की मंत्री कौन है इस समय? तो यह कौन है? निर्मला सीतारमण। कौन है फ्रेंड्स? निर्मला सीतारमण वर्तमान में इस मंत्रालय की मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवंबर में अफ्रीका से चीता फिर से भारत में के किस राष्ट्रीय उद्यान में लाए जाएंगे? तो फ्रेंड्स यह Kuno national park, Kuno national park MP के शिवपुर जिले में है। कौन से? श्योपुर, श्योपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस संस्थान द्वारा अनोखा डिटेक्टर फेक बस्टर्ड विकसित किया गया है? तो वह है आईआईटी रोपड़। कौन है? आईआईटी रोपड़ ने विकसित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रुडोल्फ we Schindler पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो रुडोल्फ we Schindler पुरस्कार जीतने वाले पहले व्यक्ति डी नागेश्वर रेड्डी। कौन है? डी नागेश्वर रेड्डी ने पहली बार रुडोल्फ we Schindler पुरस्कार जीता है। फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुरस्कार से जितने भी क्वेश्चन हैं आप उनको ज़रूर याद रखें फ्रेंड्स, और पीडीएफ लेने के लिए आप हमारे telegram चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इक्वाडोर, इक्वाडोर के राष्ट्रपति कौन हैं, कौन अभी बने हैं? तो वह हैं गिलार्मो, गिलर्मो लासो। कौन बने हैं? गिलर्मो लासो जो है इक्वाडोर के नए राष्ट्रपति बने हैं। और इक्वाडोर की जो राजधानी वो क्या है? क्योटो। क्या है फ्रेंड्स? क्योटो यहाँ की राजधानी है। और यह कौन सा दक्षिण अमेरिका में स्थित एक देश है इक्वाडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षकों के लिए किस मोबाइल टेक प्लेटफॉर्म को लॉन्च करेगा? तो वह कौन सा है? यूनाइटेड अवेयर। कौन सा? Unite, sorry, unite aware, unite aware. Next question है कि भारत की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर कौन बन गई हैं? तो वह कौन है फ्रेंड्स? वह हैं आश्रिता वी ओलेटी। कौन है? आश्रिता वी ओलेटी बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि princess of Asturias, princess of Asturias award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो वह हैं अमर्त्य कुमार सेन। कौन है? अमर्त्य कुमार सेन। ये भी इम्पोर्टेंट पुरस्कार से जितने भी क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो इम्पोर्टेंट ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचानवे प्रतिशत वोट हासिल कर बशर अल असद किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बन गए हैं? तो बशर अल असद किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो वह सीरिया। कहाँ, कहाँ के हैं? सीरिया। और सीरिया की राजधानी फ्रेंड्स क्या है? दामिश्क।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने services e health assistant and tele consultation यानी सेहत ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया है? तो वह कौन है? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसे अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? एनी अवार्ड 2020 तो वह कौन है फ्रेंड्स? यह जो है प्रोफेसर सी एन राव हैं। कौन है? प्रोफेसर सी एन राव, जो भारत रत्न से भी सम्मानित हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी संस्थान के शोधकर्ताओं ने घरों और इमारतों में स्वचालित जलवायु नियंत्रण के लिए स्मार्ट विंडो मटेरियल्स का विकास किया है? तो वह कौन है फ्रेंड्स? वह है आईआईटी गुवाहाटी। कौन है? आईआईटी गुवाहाटी ने ये कार्य कर दिखाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मंत्रालय ने कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास का उपयोग बढ़ाने हेतु एक राष्ट्रीय मिशन स्थापित करने का फैसला किया है? तो वह कौन है फ्रेंड्स? विद्युत मंत्रालय। कौन है? विद्युत मंत्रालय ने ऐसा फैसला लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो ओलंपिक में कुश्ती में अंपायरिंग करने वाले एकमात्र भारतीय रेफरी कौन बने हैं? तो वह कौन है फ्रेंड्स? वह हैं अशोक कुमार। ये क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में देखने को मिलेगा क्योंकि ये ओलंपिक से रिलेटेड है और यह पहले भारतीय हैं जो कुश्ती में अंपायरिंग करेंगे, तो वह अशोक कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्यवाही दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो यह प्रत्येक वर्ष 28 मई को। कब? 28 मई को अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्यवाही दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वियना स्थित अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड आईएनसीबी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो वह कौन है? जगजीत पावड़िया। जगजीत पावड़िया हैं। और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों में आईएमपी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये थ्री स्टार और फोर स्टार आपको ये इसको मानकर चलिए कि एग्जाम्स में पूछा ही जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड की जो अध्यक्ष हैं वह कौन बनी है? तो वह जगजीत पावड़िया और यह पहली भारतीय महिला बन गई हैं और इसका जो मुख्यालय वियना में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, आज के जितने भी इम्पोर्टेंट, आज के नहीं या पूरे इस वीक के जितने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वह मेरे द्वारा आपके लिए लाए गए हैं। आप इनका बार बार रिवीजन ज़रूर करें फ्रेंड्स, क्योंकि रिवीजन ही आपको अंततः काम में आएगा एग्जाम में, इसलिए सीरीज को आप ज़रूर रिवीजन करें और आप इसका पीडीएफ ज़रूर अपने पास डाउनलोड कर रखें। जो इसका लिंक पीडीएफ के लिए आप जो है फ्रेंड्स हमारे telegram चैनल से जुड़ जाएँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड्स और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में और ये सेशन आपको कैसा लगा ज़रूर हमें बताएं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। Thank you.